अस्सलाम वालेकुम। आज हम Oxford Reading Circle book one का एक यूनिट देखने जा रहे हैं जिसका नाम है Peaches for Life. एक छोटी सी कहानी है जो बच्चों के लिए लिखी है, पब्लिशर्स ने ही जिन्होंने किताब छापी है। तो किसी मशहूर राइटर की नहीं है, बस एक वो होता है ना फिलर चैप्टर्स, तो उस तरह की एक कहानी है। शुरू करते हैं, आसान सी है। Many years ago in a far off country there was a king. बहुत साल पहले एक बहुत दूर दराज मुल्क में एक बादशाह था। He was always angry. वो हमेशा गुस्से में रहता था। He shouted a lot. वो बहुत चीखता चिल्लाता था। He was cross with his wife, he was cross with his children, he was cross with his friends and his servants. वो गुस्से में रहता था अपनी बीवी के लिए, बीवी के साथ, या उसको गुस्सा आता रहता था अपनी बीवी पर, उसको गुस्सा आता रहता था अपने बच्चों पर, उसको गुस्सा आता रहता था अपने दोस्तों पर और अपने नौकर चाकर जो थे उन पर। बीइंग क्रॉस मतलब गुस्से में रहना। एवरीबडी फियर्ड हिम, हर कोई उससे डरता था, सब लोग उससे डरते थे। One day the emperor of China sent the king a present. अच्छा, एम्परर जो होता है वो किंग से बड़े, ज़्यादा बड़े इलाके का मालिक होता है, ठीक है। तो किंग जो होता है वो एम्परर के मुकाबले में कम बड़े इलाके का मालिक होता है, ठीक है। लेकिन बहरहाल वो अपनी जगह एक बादशाह होता है, ये अपनी जगह एक बादशाह होता है, ठीक है। तो चाइना का एक एम्परर था, चाइना का एक बहुत बड़ा बादशाह था, उसने इस बादशाह को एक तोहफ़ा भेजा। One day the emperor of China sent the king a present. एक दफ़ा चाइना के, के एम्परर ने, चाइना के बहुत बड़े बादशाह ने इस बादशाह को एक तोहफ़ा भेजा। It was a basket of peaches with a letter. ये एक पीचेस की बास्केट थी जिसमें एक ख़त भी मौजूद था। अब पीचेस को हम लोग Urdu में आड़ू कहते हैं, ठीक है। तो आड़ू जो फल होता है उसकी बास्केट थी, उसमें एक ख़त था। तो किंग ने जब वो देखा तो उसने जवाब दिया, फो शाउटेड द किंग। तो ये गुस्से से एक आवाज़ निकाली, हूँ, जिसको हम कहते हैं ना हूँ। बादशाह चिल्लाया, he is an emperor and he sends me peaches. वो इतना बड़ा बादशाह है और मुझे सिर्फ ये आड़ू भेज रहा है। यानी वो ये कहना चाह रहा था कि इतना बड़ा बादशाह होता तो हीरे जवाहरात भेजता, कोई ख़ास चीज़ भेजता, कोई कीमती चीज़ भेजता, सिर्फ आड़ू भेजे।
Then the king opened the letter. फिर बादशाह ने वो ख़त खोला जो उसके साथ आया था। इट सेड, उस ख़त में लिखा था, Here are some sweet peaches, I grew them. यहाँ इस बास्केट में है या मैं आपके लिए भेज रहा हूँ। हेयर आर का मतलब मुख्तलिफ अंदाज में लिया जाएगा, तो यहाँ पे जो समझा जाएगा कि ये आपके लिए पेश खिदमत हैं कुछ मीठे आड़ू, और इनको मैंने उगाया है, मैंने ख़ुद इनको उगाया है। They will give you a long life. इनको खाने से आपकी ज़िंदगी बढ़ेगी, आप लंबी उम्र पाएंगे। यानी यूँ समझ लें जैसे कि सेहत के लिए बहुत अच्छे हैं, तो अगर आप इनको खाते रहेंगे पीचेस को तो आप ज़्यादा सेहतमंद रहेंगे, ज़्यादा आप बेहतर फील करेंगे, हेल्दी रहेंगे, तो इस वजह से आप ज़्यादा लंबी उम्र पाएंगे। आई नो, ये बात मुझे पता है। I eat them all the time, I am hundred and ten years old. तो ये सब बात इन्होंने एम्परर ने लिखी कि ये मैं इसलिए जानता हूँ कि पीचेस आपको एक लंबी ज़िंदगी देंगे, मैं इसलिए जानता हूँ कि मैं इनको हर वक्त खाता रहता हूँ, मैं हमेशा इन्हें खाता हूँ, यानी अक्सर खाता रहता हूँ, और मैं 110 साल की उम्र का पे पहुँच गया हूँ। तो जब मैं 110 साल की उम्र पहुँच गया हूँ तो इसका मतलब है कि पीचेस खाने से यकीनन मुझे फ़ायदा हुआ है, तो आप भी खाइए और सेहतमंद रहिए और लंबी उम्र पाइए। ये था मकसद इस लेटर का। अब बादशाह जो है इस बात पे, जो नाराज़ बादशाह था, वो जो गुस्से वाला बादशाह था, अब इस बात पे वो खुश हो गया। वो कैसे पता चला हमें? The happy king gave the basket to a servant. अब जो खुश था बादशाह, बादशाह खुश हो गया था, उस खुश बादशाह ने उस बास्केट को एक अपने एक मुलाजिम को दिया। Lock this in my room, इसको मेरे कमरे में ले जाके बंद कर दो, ही सेड, उसने कहा। मतलब ताकि संभाल के रहे, कोई और इसको हाथ ना लगाए, इतनी कीमती चीज़ है। The servant took the basket, उस मुलाजिम ने वो बास्केट, वो टोकरी ले ली। On the way he passed Rajab. Rajab was a clever man. On the way, रास्ते में कमरे की तरफ जाते हुए उसका गुजर हुआ रजब के पास से। रजब एक साहब थे, रजब एक चालाक आदमी थे, रजब एक क्लेवर आदमी थे। Rajab took a peach and bit into it. अब जब उसने देखा इतने मज़े मज़े के आड़ू जा रहे हैं, तो उसने खामोशी से एक पीच उठाई। ही टुक अ पीच, उसने एक आड़ू उठाया, एंड बिट इनटू इट, और उसको काट लिया, यानी उसको खाया। The king saw Rajab bite the peach. बादशाह ने देख लिया कि रजब ने जो है वो पीच को खाया है, पीच को काटा है, पीच में से इसने काट के लिया है। ही गॉट एंग्री, उसको फिर गुस्सा आ गया। That's my peach, shouted the king. The emperor sent them for me. Tomorrow you will die. ये तो मेरे आड़ू थे, किंग बादशाह ने चिल्ला के कहा। एम्परर ने मेरे लिए भेजे थे, अब तुम कल मर जाओगे, कल तुम्हें मार दिया जाएगा। सज़ा के तौर पे बादशाह ने उससे कहा कि अब कल तुम्हें मार दिया जाएगा।
Rajab was sad, रजब बड़ा उदास हुआ। But he was clever, लेकिन वो चालाक भी था, समझदार, ज़हीन था। He he sighed loudly, उसने एक बड़े ज़ोरदार आह भरी, हाँ ऐसे करके। Then he said, फिर उसने कहा, the emperor tells lies. इसका मतलब है कि जो शहंशाह हैं, जो एम्परर हैं, बड़े बादशाह हैं, वो झूठ बोलते हैं। He says the fruit gives long life. उन्होंने तो, वो तो कहते हैं कि ये फल खाने से ज़िंदगी लंबी होती है। I took one bite, मैंने तो सिर्फ एक निवाला खाया। And I die tomorrow, और मैं कल ही मर जाऊंगा। What will happen if someone eats a whole peach? उसके साथ क्या होगा जो पूरी पीच खा लेगा, पूरा आड़ू खा लेगा। तो ये उसने एक तरह से तंज़ी अंदाज में, एक मज़ाहिया अंदाज में बात की कि अ, अभी आप तो कह रहे थे पीचेस इतनी ज़बरदस्त हैं, इतनी अच्छी हैं, इसको खाने वाले को लंबी उम्र मिलेगी। हालांकि वो कहने का मकसद ये था एम्परर का कि सेहतमंद होने की वजह से, सेहत बख्श होने की वजह से आप लंबी उम्र पाएंगे, बीमारियां नहीं लगेंगी आपको। लेकिन अब उसने ज़ाहिर मजाक इस तरह से बात को पुट किया कि लो मैंने तो अभी एक ही निवाला खाया था और मेरी तो कल मौत हो जाएगी, अगर किसी ने पूरी पीचेस खा ली तो पता नहीं वो कितनी जल्दी मर जाएगा। तो एम्परर तो झूठ बोल रहा था, पीचेस तो ज़िंदगी नहीं बढ़ा रही। The king heard what Rajab said and he laughed. बादशाह ने सुना जो रजब ने कहा और फिर वो हंसने लगा। मज़ाहिया बात की थी उसने तो उसको हंसी आ गई बादशाह को। Rajab you are very clever, Rajab तुम काफ़ी समझदार, काफ़ी चालाक हो, काफ़ी तेज़ हो। सेड the king, बादशाह ने कहा। You are also funny, तुम बड़े मज़ाहिया भी हो। Here eat some more peaches, have a long life. लो भाई कुछ पीचेस और खा लो, बेफिक्र रहो और लंबी उम्र जियो, don't worry. ठीक है भाई, तो ये छोटी सी कहानी थी कि बादशाह जो है उसके मज़ेदार से जवाब की वजह से बादशाह ने उसको माफ़ कर दिया। अब आगे चलते हैं सवाल जवाब की तरफ, और हम हमेशा आपसे कहते हैं कि सवाल ऐसे करेंगे कि मैं अच्छे से आपको समझाऊंगा, लेकिन जवाब आप खुद लिखने की कोशिश करेंगे, ताकि जब आप सवालों के सारे जवाब खुद लिखेंगे तो उससे क्या होगा कि आपको एग्ज़ाम में याद करके जाना नहीं पड़ेगा, क्योंकि सवालों के जवाब तो आपने खुद ही लिखे थे। अब आपको याद होगा कि मैंने क्या जवाब लिखे थे। और जो छोटी मोटी गलतियां होंगी तो उसमें कोई मसला ही नहीं है। जब टीचर्स को पता चलता है कि बच्चों ने जवाब खुद लिखने की कोशिश की है तो बहुत खुश होते हैं और छोटी छोटी गलतियों को वो सही कर देते हैं। तो नेक्स्ट टाइम आप और इम्प्रूव कर जाते हैं उन गलतियों के सही होने की वजह से। ठीक है भाई, तो शुरू करते हैं। चलेंगे ऐसे कि मैं question नंबर वन बताऊंगा, आप वीडियो को पॉज करके पहले उसका आंसर लिखिएगा, फिर question नंबर टू सुनिएगा, फिर वीडियो पॉज करके उसका आंसर लिखिएगा, ऐसे चलिएगा। ठीक है, तो question number one, where did the king live? बादशाह कहाँ रहता था? था इस डिड की वजह से जवाब भी पास्ट टेंस में हो जाएगा, और आपको पता है कि लिव का पास्ट टेंस क्या होता है, लिव्ड। ठीक है, तो अब ज़रा देखें सवाल, इसका वो का, क्या जवाब है, इसका जवाब chapter में ही मौजूद है। देखें, कहाँ रहता था? एक बहुत दूर दराज के मुल्क में। तो ये बात आप यहाँ पे करके देखिए कैसे करेंगे। जब आप शुरू कैसे होगा? The king lived in a dash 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 dash, वही वाली बात, दूर दराज का मुल्क। अब ये बात बुक में बताई हुई है, वहाँ से आप गौर से देखिए और आपको समझ में आ जाएगा कि ये बात कैसे लिखी जाएगी। ठीक है, तो शाबाश, आप इसको कंप्लीट कीजिए, फिर हम पॉज करके फिर हम नेक्स्ट question पे चलते हैं। Question number two, was he a nice man? क्या वो एक अच्छा आदमी था? तो ये तो हमें महसूस होता है ना कि वो अच्छा आदमी तो नहीं था, तो हम यूँ कह सकते हैं he was not a nice man because, वो एक अच्छा आदमी नहीं था क्योंकि वो हमेशा गुस्से में रहता था, हमेशा चिल्लाते रहता था। तो ये दो बातें भी आप लिख देंगे तो आपका जवाब कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, he was not a, was he a nice man? He was not a nice man because, क्यों? क्योंकि वो सब पे चिल्लाता रहता था, हर एक से गुस्सा रहता था। ये बात आप यहाँ लिख दीजिएगा, बुक में लिखी हुई है, उसको देख के आपको अंदाज़ा हो सकता है कि कैसे लिखनी है। ठीक है, आप पॉज करके जवाब लिखिए, फिर हम नेक्स्ट question पे चलते हैं। Question number three, why was the king angry when he saw the present from the emperor of China? तो इसका जवाब कैसे बनेगा? When the king saw the king, when the king saw, जब बादशाह ने देखा, the present from the emperor of China, वो तोहफा जो एम्परर ऑफ चाइना ने भेजा था, जवाब में आगे लिखेंगे ही वाज एंग्री because, वो इसलिए गुस्सा हुआ क्योंकि, अब आपका असल जवाब शुरू होगा। ये सब कुछ तो हमने सवाल में से ले लिया। When the king saw the present from the emperor of China, he was angry because, उसको गुस्सा आया। क्यों गुस्सा आया? क्योंकि वो समझता था कि एम्परर को उसको कोई कीमती चीज़ भेजनी चाहिए थी, कोई बड़ी चीज़ भेजनी चाहिए थी, कोई वैल्यूएबल चीज़ भेजनी चाहिए थी। बिकॉज, क्योंकि वो चाहता था कि एम्परर उसको कोई वैल्यूएबल चीज़ भेजे, है ना। वो चाहता था कि इंग्लिश क्या होती है, वांट, वांटेड, या वो वो समझता था कि एम्परर ऐसा करेगा, तो समझता था कि इंग्लिश क्या होती है, एक्सपेक्ट, एक्सपेक्टेड। ठीक है, तो इस तरह से आप इन अल्फाज को यूज़ करते हुए कहेंगे कि वो चाहता था कि बा एम्परर, एम्परर की इंग्लिश एम्परर ही है, तो भेजने की इंग्लिश सेंड या पास्ट टेंस उसका होगा सेंट, और कीमती को आप कह सकते हैं वैल्यूएबल। तो देखिए मैंने सारे वोकेबलरी तो आपको बता दी, उसको यूज़ करते हुए आपने जवाब कंप्लीट करना है कि वो चाहता था कि एम्परर उसको कोई कीमती चीज़ भेजे, तो वो जब कीमती चीज़ उसको नहीं मिली तो उसको गुस्सा आ गया। तो लेट्स सी कि आप ये जवाब कैसे लिखते हैं। ठीक है, ऑलमोस्ट मैंने सारे एलिमेंट्स उसके आपको समझा दिए हैं।
Question number four, what was so good about the peaches? Peaches के बाद पीचेस में क्या इतना अच्छा था? तो जवाब कैसे देंगे? जवाब ऐसे देंगे, the peaches were very good because, the peaches were very good because, peaches बहुत अच्छी थी क्योंकि उनसे लंबी ज़िंदगी मिलती थी। और अगर कोई और बड़ा जवाब लिखना चाहे, अच्छा लिखना चाहे तो वो बहुत मीठी थी और उनसे लंबी ज़िंदगी मिलती थी। ठीक है, तो मीठी को तो स्वीट कहते हैं और लंबी ज़िंदगी को लॉन्ग लाइफ कहते हैं और देने को गिव कहते हैं और गिव का पास्ट टेंस गिव होता है। देखें सारे एलिमेंट्स मैंने बता दिए जवाब में जो इस्तेमाल होंगे, अब उनकी मदद से आप जवाब बनाइए। शाबाश। पीचेस इसलिए अच्छी थी, the peaches were good because, और फिर उन वो बहुत मीठी थी और उनकी वजह से एक लंबी ज़िंदगी मिलती थी। ये बात आप यहाँ पे लिखिए, पॉज कीजिए, फिर आंसर लिखिए, फिर हम नेक्स्ट question पे चलते हैं। What did Rajab do? रजब ने क्या किया? तो चूँकि सवाल में पास्ट टेंस है तो जवाब में पास्ट टेंस होगा। तो रजब ने लिया था, लिया टेक कहते हैं, तो टेक का पास्ट टेंस क्या होगा? टुक। तो रजब टुक क्या लिया था? एक काट लिया था उसमें से, एक पीच में से। एग्जैक्टली यही बात पीछे लिखी हुई है, took a dash from the peach. अब काटने को क्या कहते हैं, ये पीछे से देख लीजिए, एग्जैक्टली पीछे लिखा हुआ है। थोड़ी सी एफर्ट कीजिए, थोड़ी सी मेहनत कीजिए, जवाब ढूंढने की कोशिश कीजिए कि रजब ने क्या लिया था पीच में से, पीच को काट लिया था, तो काटने को क्या कहते हैं वो देख लीजिए। और बीच में टुक आएगा, टेक नहीं आएगा क्योंकि सवाल में डिड है। ठीक है, इसका जवाब लिखिए शाबाश। फिर हम अगले सवाल पे चलते हैं। How was Rajab able to save himself? Rajab अपने आप को कैसे बचा पाया? अच्छा जवाब हो सकता है इसका। जवाब शुरू बहरहाल यूँ करेंगे, Rajab was able to save himself by, Rajab was able to save himself by, Rajab अपने आप को इस तरह बचाया, बचा पाया कि, अब आगे आप बताइए कि आप कैसे बचा पाया। कुछ बच्चे कहेंगे by making a funny statement, ये जवाब भी चलेगा। कुछ बच्चे कहेंगे बाय हिज क्लेवर वर्ड्स, ये जवाब और बेहतर चलेगा। कुछ बच्चे कहेंगे by making the king laugh, ये बात जवाब भी ठीक चले, ठीक रहेगा। तो इसमें मुख्तलिफ जवाब आ सकते हैं। आपका क्या ख्याल है वो आपने यहाँ पे लिखना है। ठीक है भाई, तो यूँ इसके सवाल जवाब हमने देखे। उम्मीद है आपको लेसन भी समझ में आ गया होगा और सवाल भी अच्छी तरह समझ में आ गया होंगे। और आप देखें ऑलमोस्ट आपने सारे जवाब खुद भी लिख लिए थोड़ी सी हेल्प के साथ, है ना? कितना मज़ा आया होगा आपको। तो अब देखते हैं कौन ज़्यादा अच्छे जवाब लिखता है। इसी के साथ आपसे ज़्यादा चाहेंगे। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अब किसी और लेसन के साथ आपसे मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।